नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। आज हम दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में हैं, जहां पर किसानों और मजदूरों ने अपना जॉइंट कन्वेंशन बुलाया है। किसान संगठन और मजदूर संगठन इस जॉइंट कन्वेंशन को ऐतिहासिक बता रहे हैं। ये तो वक्त ही बताएगा कि ये कितना ऐतिहासिक है या नहीं, लेकिन ये बात ज़रूर तय है कि किसान और मजदूर एक साथ अब संघर्षों में आ रहे हैं। किसान फोर लेबर का कोड्स की बात कर रहे हैं तो मजदूर एमएसपी की गारंटी मांग रहे हैं। यहाँ पर आए किसानों और किसान संगठन के नेताओं से हमने बात की है, मजदूरों के नेताओं से बात की है और आम मजदूरों से भी बात की है। सुनिए उन्हें कि वो क्या कहते हैं अपने काम के हालात के बारे में, अपने जीवन के हालात के बारे में और वो कैसे देखते हैं आने वाले संघर्ष को। जॉइंट कन्वेंशन है आप लोगों का और मजदूरों का भी और किसानों का भी, ज़रूरत क्या पड़ी इस तरीके के कन्वेंशन की?
ये एक ऐतिहासिक सम्मेलन है क्योंकि देश के जो केंद्रीय ट्रेड यूनियंस हैं, दस केंद्रीय ट्रेड यूनियंस, वो सब मिलके उसके साथ साथ संयुक्त किसान मोर्चा का सभी संगठन मिलके ये एकजुटता के साथ मजदूर किसान एकता के तहत ये सम्मेलन आज यहाँ हो रहा है। देश भर में जिस तरीके से पिछले 2014 से अब तक जिस तरीके से नरेंद्र मोदी और भाजपा सरकार के नीतियाँ है, कॉरपोरेट लूट का नीति जो है उसको बढ़ावा देने का नीति, उसके खिलाफ और जिस तरीके से किसानों का और मजदूरों का हकों को छीनने का साजिश ये लोग कर रहे हैं, उसके खिलाफ बहुत बड़ा एक आंदोलन के लिए यहाँ निर्णय हो लेने वाले हैं। हम जानते हैं संयुक्त किसान मोर्चा जो आंदोलन लड़ा, ऐतिहासिक किसान आंदोलन, उसमें मजदूर वर्ग पूरा उस पूरा आंदोलन में हमारे साथ दिया है। आज दोनों मजदूर वर्ग के सभी संगठन और संयुक्त किसान मोर्चा मिलकर ये लड़ाई में साथ आगे जाने वाला है।
सवाल ये है कि ऐतिहासिक क्यों कह रहे हैं आप लोग इसे, ये इसमें ऐतिहासिक क्या है?
ऐतिहासिक इसलिए क्योंकि सभी मजदूर संगठन और किसानों का सभी संगठन पहले बार एक प्लेटफॉर्म पर आकर इस सरकार के नीतियों के खिलाफ जो नवउदारवादी नीतियां है, जिसके चलते किसान का कृषि संकट बहुत गहरा एक कृषि संकट है, किसान यहाँ पे खुदकुशी करने में मजबूर है। लाखों लोग जब से नरेंद्र मोदी सत्ता में आए हैं, लगभग चार लाख से ज़्यादा सरकारी आंकड़े कहते हैं किसान और खेत मजदूर और दिहाड़ी मजदूर यहाँ पे खुदकुशी किए हैं। ये सिर्फ इससे भी बहुत ज़्यादा भयानक संख्या का आत्महत्या यहाँ पे हो रहा, क्योंकि इसमें महिला, आदिवासी, बटाईदार, भूमिहीन ये सभी नहीं आते। तो इस इनके जो नीतियाँ भी है, उनके कॉरपोरेट क्रोनीज जो है, अदानी हो, अंबानी हो, उनके हित के लिए काम करने वाला एक सरकार है। देश का संपत्ति बेच रहे हैं। इस सब के खिलाफ यहाँ पे बेरोजगारी इतना बढ़ रहा है, महँगाई बढ़ रहा है, ये सभी मुद्दों को लेके हम लोग किसान और मजदूर एकजुटता के साथ जो सब कोशिश इस सरकार कर रहा है, कहीं धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर एक दरार पैदा करने का, उस सबको दरकिनार करते हुए एकता के साथ इनके खिलाफ हम लोग लड़ने वाले हैं।
मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि जो स्वास्थ्य विभाग है उसके जो सबसे निचले स्तर पे जो है आशा वर्कर काम करती है और उसके साथ साथ ये भी कह सकते हैं कि वो ज़मीनी तौर पे मतलब अपनी जनता के साथ, समाज के साथ वो जुड़ी हुई हैं। इसलिए ये चाहते हैं कि ये जो सबसे कम वेतन में जो मजदूर मिले हुए हैं, आशा वर्कर जो मजदूर उन्हें मिली हुई है, आज की तारीख में ये सारा काम सरकार उन्हीं से करवाना चाहती है। आप अंधे लंगड़ों की सर्वे करवा लीजिए, गूँगे बहरों की करवा लीजिए, विडो की करवा लीजिए और आप बच्चों की करवा लीजिए, महिलाओं की करवा लीजिए, यहाँ तक कि जो नशा करते हैं उनकी भी सर्वे आशाओं से करवाना चाहते हैं ये। तो मतलब ये सरकार को काम कराने से मतलब है, इनको क्या वेतन मिल रहा है, इन्हें ये भी नहीं पता सरकार को काम देने से पहले कि ये इंसेंटिव बेस है। आप पहले कोई इंसेंटिव तो जो, जोड़िए, आप काम दे रहे हैं तो इनका इंसेंटिव भी जोड़िए उसके साथ कि भाई हम इस आशा को ये काम करेंगे तो इतना पैसा देंगे। मतलब सरकार को सिर्फ काम कराने से मतलब है, वेतन और इंसेंटिव से कोई मतलब नहीं है।
देखिए, जैसा पूरे देश का जैसा हालात है वैसा ही हरियाणा की भी महिलाओं के और तमाम मजदूरों के वैसे ही हालात हैं। हम सब जानते हैं कि महँगाई किस कदर बढ़ रही है और जिस तरह से महँगाई बढ़ रही है, जिस रफ्तार में, उस रफ्तार में मज़दूरों की आमदनी नहीं बढ़ रही है। इसकी वजह से बेहद मुश्किल समय से मज़दूरों को इस समय पे गुजरना पड़ रहा है और बहुत सारे सेक्टर्स में तो मज़दूर जो आज के दिन मंदी का भी सामना करने, करना पड़ रहा है, उनको महीने में जितने दिन पहले मजदूरी मिलती थी, अब मजदूरी उतने दिन भी नहीं मिलती है, तो मुश्किल हालात हैं। और हरियाणा के अंदर हम देख रहे हैं कि अभी भी एक स्कीम workers का आंदोलन चला हुआ है, आशा workers का। उससे पहले भी हमने देखा कि आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर्स का आंदोलन चल रहा था, उससे पहले मिड डे मील workers का आंदोलन चला। ये तमाम संगठन महिलाओं के हैं, ये परियोजना workers के संगठन हैं, परियोजना workers हैं। जो केंद्र सरकार की जब हम बात करें तो केंद्र सरकार से हम ये देखते हैं कि पिछले सत्रह साल से एनएचएम की जो स्कीम चल रही है उसके अंदर आशा वर्कर काम कर रही हैं। उसके अंदर 2018 में एक मामूली बढ़ोतरी की गई थी, अन्यथा 2005 में जो इंसेंटिव्स तय हुए, कुछ इंसेंटिव्स 2012 में तय हो गए और आज 2023 है।
इंसेंटिव्स में बढ़ोतरी नहीं है।
बड़े बड़े भाषण देने से नहीं होता है, गरीबों के सब चीज़ करने से होता है। कहीं सिलेंडर चार सौ रुपया था, चार सौ हम बीस रुपया का आते थे, अब सिलेंडर ले रहा है ग्यारह सौ तिरपन तीन रुपया के, तो हमारे लिए क्या फ़ायदा हुआ है? कहा अब की बार आएगा कमल छाप, अब की बार आएगा मोदी, तो ये होगा वो होगा, क्या हुआ? मेरे जीवन में कुछ नहीं हुआ, जहाँ तक घाटा हुआ। हम बच्चे के पढ़ाएंगे कैसे? झाड़ू पोछा करते हैं, खाना नहीं ढंग से खिलाएंगे तो बच्चे के कैसे पढ़ाएंगे? इतना महंगाई में आप ही बताइए, काम भी नहीं मिल रहा है, रोज़गार भी नहीं मिल रहा है, हम बच्चे के पढ़ाएंगे कि खाना खाएंगे? जो भी हमारा झुग्गी था वो भी तोड़ दिया है। तुअलकाबाद गांव में, तुअलका गांव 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 में ये जो झुग्गी हम लोग का तोड़ा था वही खाली सरकारी था कि पूरा तुअलका गांव सरकारी है। हाँ, वो पूरा तुअलका गांव रजिस्ट्री है और हम लोग अवैध में बनाया हूँ, तब कह दे कि हाँ भाई ये अवैध था, ये पूरा तुअलका गांव रजिस्ट्री था, तो हम मान लेंगे। तो किसी के उजाड़ता है, किसी के बसाता है, जिसको सर में तेल रहता है उसी के डालते हैं तेल।
आप क्या काम करती हैं?
मैं झाड़ू पोछा के काम करती हूँ। कोठी कितना अभी तक काम नहीं चल रहा है।
कितना कमा लेती हैं?
कोई कोठी में बारह सौ देते हैं, कोई कोठी में पंद्रह सौ देते हैं।
अभी वहाँ के जो ये मतलब जो हड़ ने नुकसान किया है पंजाब में, उसके ज़मीनी हालात हैं जो बहुत ही बहुत ही संजीदा हैं। वहाँ पर बहुत सा एरिया है जो, क्योंकि अगर देखा जाए तो पंजाब में तो बारिश हुई नहीं, पंजाब में तो सही मायने में अभी सूखा पड़ रहा है, क्योंकि पंजाब का जो एरिया है ना बीच का, वहाँ पर तो पानी का स्तर और नीचा चला गया है। अभी छः सात फुट का मोटरों के लिए नए पाइप लगा के उसके पानी निकाला जा रहा है। लेकिन जो ऊपर बारिश हुआ है, जैसे हिमाचल में ज़्यादा बारिश हुआ है, शिमला वगैरह हिमाचल के एरिए में, और जे एंड के का भी ऊपर का काफ़ी बारिश का जो है, उसके साथ जो डैम में पानी आया, डैम का पानी वहाँ की स्टेट की गवर्नमेंट है जो, उसके अच्छे प्रबंध ना होने के कारण तो वो डैम का पानी जितना भी दरियाओं में आया, वो दरिया टूट गए साइडों से, तो उसकी वजह से तकरीबन तकरीबन 400 गांव है जो तहस नहस हो गया। उसका इतना बड़ा नुकसान हो गया है कि जो मज़दूर है, मज़दूरों के तो जो बकरियां वगैरह छोटा छोटा जो उसका मतलब जो कारोबार था, जो सहायक धंधा था, वो बिल्कुल नष्ट हो गया है और उसके घर भी गिर गए हैं। और जो किसानी है, किसानी की जो फसल थी वो तीन बार मार पड़ गया। पहली बार एट ए टाइम जो अभी से एक डेढ़ महीना पहले जब आया पानी, तो जो फसल उस समय धान की लगा चुके थे तो वो सारी बह गई। और उसके बाद में थोड़े दिन के बाद जब पानी नीचे गया तो उन्होंने दोबारा फिर से वहीं पर फसल लगाया और दूसरी बार वो भी चला गया। और अब तीसरी बार अभी प्रेजेंट इन दिनों में तीसरी बार इतना बुरा हाल हो गया है पंजाब की बेल्ट का, जैसे उसमें ज़िले आते हैं, अगर हम हिमाचल के साथ साथ का देखें, होशियारपुर पठानकोट से शुरू हो जाते हैं। पठानकोट पठानकोट के बाद में होशियारपुर, नवांशहर, मुकेरियां एरिया सारा और रोपड़ का एरिया सारा और इधर पटियाला का एरिया और उधर अमृतसर तरन तारन का एरिया और जलंधर वगैरह जो पंजाब के डिस्ट्रिक्ट हैं, उनमें बहुत भारी नुकसान हो गया है अभी दोबारा अल्लाह इस बार। तो इस वजह से जो बहुत से उसमें उसकी स्टेज भी कई है नुकसानों की। एक तो जैसे मज़दूरों का सब कुछ चला गया, किसानों की भैंसें वो अपने खूंटों पर बंधी हुई, वही बंधी बंधाई मर गई और ऐसे लाइन में दस दस भैंस एक एक किसान की मरी पड़ी है, इतना बड़ा नुकसान हो गया। और फसल में खेतों में उसके एक फुट से लेकर तीन फुट तक रेत चढ़ गया, तो जो अभी उसको आइडेंटिफाई करना भी मुश्किल हो गया कि मेरा खेत कहाँ है, तो उसके बाद उसमें से रेता कब निकालेगा। इतना इस समय उन गांवों का इतना बुरा हाल है कि उन गांवों में अभी कनक की बिजाई जो अभी तीन महीने बाद होनी है, वो कनक की बिजाई भी होने के आसार नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि वहाँ से रेत उठेगा और नीचे से ज़मीन का आइडेंटी होगा, कौन कहाँ मेरी ज़मीन है, तो उसमें कनक बीजने की बात है। तो वो बहुत मान लो भाई इस समय संजीदा हालात हैं। और जो इस हालात में अभी जो वहाँ का पंजाब गवर्नमेंट है वो कोई सीरियस नहीं है।
ऐसा है कि ठेकेदारी प्रथा जब से शुरू हुई है, मजदूरों का बेइंतहा शोषण शुरू हो गया। ठेकेदारी प्रथा का मतलब है कि जो मजदूरों को कानूनी हक से, कानूनी राइट है, उसे छीन लिया जाए। मालिक भर्ती करते हैं और मजदूरों के हक को छीनने के लिए उसको बिना उसके इजाज़त से ठेके पर डाल देते हैं। वर्कर को पता भी नहीं होता कि मैं किस ठेकेदार के पास हूँ। एक ही फैक्ट्री के अंदर दस दस ठेकेदार हैं, वर्कर को पता ही नहीं है कि मैं किस ठेकेदार का हूँ। अगर वो कोई निकाल देता है, लेबर कोड कहता है, मालिक जो प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है कहता है ये मेरा तो मजदूर ही नहीं है, फलाना ठेकेदार का है, फलाना ठेकेदार का, और इस तरीके से वो मजदूर अपनी कानूनी जो हक है उसे महरूम हो जाता है।
महँगाई का कैसा
महँगाई सरकार जानबूझ करके करती है। चंद लोगों का, चंद इजारेदार जो मोनोपोली हैं, उनको पूरी इकट्ठा करने का, स्टॉक करने की छूट दे दी। पहले जो आज से आठ साल दस साल पहले जो स्टॉक करने की लिमिट थी, वो लिमिटेशन हटा दी। जिसके पास जितना पैसा है वो उतने का सामान घर भर करके गोदाम में जमा कर लेगा और मार्केट से जब माल खत्म हो जाएगा तो अपने औने पौने भाव पर बेचेगा और सरकार उसके साथ खड़ी है। जो ब्लैक मार्केटियाँ हैं सरकार उनको सह दे रही है। इसलिए हम कह रहे हैं कि जो आवश्यक वस्तुओं के लिमिटेशन की जो हद थी उस हद पर लाया जाए, ये जो है ना अनावश्यक काम ना किया जाए।
दिल्ली एनसीआर रीजन के बारे में एक जो मैं कहूँ कि छवि इस तरीके की बनाई गई है कि यहाँ पे तो किसान है ही नहीं, है ना? लेकिन आप ये कह रहे हैं कि आप किसानों के संगठन से यहाँ पे कर रहे हैं। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि अगर आप इस रीजन के किसानों की समस्याओं के बारे में बता पाएँ तो आप क्या कहेंगे?
किसान तो सब जगह हैं, आप कहीं भी देखें, ये देश जो है किसान और मजदूर का देश है। अपने देश में तकरीबन 80 प्रतिशत जनता किसान और मजदूर है। आज किसान को एमएसपी की ज़रूरत है, लेकिन सरकार एमएसपी दे नहीं रही है। सरकार कहने के नाम पर एमएसपी कहती है, लेकिन जब फसल तैयार होती है और किसान अपनी फसल को लेकर मंडी में जाता है तो उसको एमएसपी नहीं मिलती। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, जो कि कोई भी फसल खराब हो जाती है तो किसानों को मुआवजा देने के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, लेकिन वो पूरी तरह से प्राइवेट कंपनियों के बेनिफिट के लिए बनाई हुई है। पिछले सात साल में प्राइवेट कंपनियाँ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से तकरीबन साठ हज़ार करोड़ रुपए का मुनाफा कमा चुकी हैं, लेकिन किसान को समय पर मुआवजा नहीं मिलता। उस योजना में इतनी त्रुटियाँ हैं कि वो पूरे एक चक का बीमा करते हैं और जब तक 20 प्रतिशत फसल खराब नहीं हो जाती तो कहते हैं कोई मुआवजा नहीं मिलेगा, जबकि हर खेत का जो भी खराब होता है उसका खराबे का मुआवजा मिलना चाहिए।
देखिए, इस देश के अंदर मजदूर भी त्रस्त है और किसान भी त्रस्त है। कॉरपोरेट आज किसानी पे भी अपना जो है कब्जा कर, जहाँ उन्होंने इंडस्ट्री उद्योग पर कब्जा किया है, वहीं आज खेती पर भी कॉरपोरेट कब्जा कर रहा है। तो जब लूटने वाला एक है तो लड़ने वाले भी एकजुट होना पड़ेगा। तो आज हमें अपने आप को बचाने के लिए जहाँ मजदूर एकजुट हुआ है, वहाँ किसान भी एकजुट हुआ है कि आज इस देश का कॉरपोरेट अडानी अंबानी ग्यारह लाख करोड़ रुपया राइट ऑफ कर दिया जाता है पिछले पाँच साल के अंदर बड़े बड़े कॉरपोरेट का। और ये कहा जाता है कि कॉरपोरेट ही टैक्स पेयर है, जबकि जब से जीएसटी लगी है, एक गरीब आदमी जो पैर में चप्पल पहनता है, जो बीड़ी पीता है, सिगरेट पीता है, माचिस इस्तेमाल करता है, वह भी इस देश की जीएसटी के अंदर, इस देश के कर के अंदर उसका भी हिस्सा है। एक लाख पैंतालीस लाख करोड़ रुपए लोगों का जो कर है उसमें छूट दी जाती है, तमाम प्रोत्साहन राशियां दी जाती हैं। तो बड़े बड़े कॉरपोरेट को जहां बचाने के लिए, बड़े बड़े कॉरपोरेट को जो जीवित करने के लिए जहां मजदूरों के जो शोषण हो रहा है कंपनियों के अंदर, तो चार लेबर कोड आ गए। ये क्या था? ये सारा कॉरपोरेट को किस तरह से कठपुतली जो है बनाना है इस देश के मजदूरों को, और इस देश के किसानों पर भी हमला हुआ है। तो इसलिए आज एकजुट होने देश की जो परिस्थितियां हैं, जो धर्म के आधार पर जो किसानी और खेती पर हमला हुआ है, जो व्यापारियों पर हमला हुआ है, जो नौजवानों पर हमला हुआ है, इन चीज़ों को लेकर आज समय की ज़रूरत है कि लोग देश इकट्ठा हो रहा है। तो आज ये कन्वेंशन है, ज्वाइंट कन्वेंशन है, जिसके अंदर आने वाले दिनों के अंदर बड़े प्रोग्राम होंगे। लखी तीन अक्टूबर को जो लखीमपुर की घटना थी, यहाँ अजय मिश्र टेनी अभी भी काबिज हैं, उस तीन अक्टूबर को पूरे देश के अंदर काला दिवस मनाया जाएगा। छब्बीस और सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को देश की राजधानियों पर ट्रेड यूनियन और किसान मिलकर प्रोटेस्ट करेंगे और दिसंबर के अंदर इस देश की राजधानी में बड़ा कार्यक्रम होगा, क्योंकि देश की व्यवस्था को बदलने का आज सवाल है। जो, जो व्यवस्था है वो आज कॉर्पोरेट के हाथ की कठपुतली बन चुकी है और ये चीज़ उजागर हो गई। एक अभी रिपोर्ट आई है कुछ दिन पहले, जिसके अंदर जो हम कहते थे कि ये जो काले ये कानून है, ये कानून अडानी अंबानी के हैं, उस अडानी अंबानी के कानूनों को एक शरद मराठा, एक कॉर्पोरेट का जो चला, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, वो उन कानूनों को लागू लगवाता है। एक टास्क फोर्स बनती है शरद मराठे, और टास्क फोर्स बनती है, उस टास्क फोर्स का हेड बनता है, चीफ बनता है। तो हम जो चीज़ें कह रहे थे वो सारी चीज़ें सच साबित हो रही हैं कि आज अडानी अंबानी बैकडोर से इस देश के अंदर लेबर कोड लेकर आते हैं और बैकडोर से ही तीन कानून लेकर आते हैं।